हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं A B C four you YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Logo design आप कैसे कर सकते हैं। हमने काफ़ी समय से इस चैनल पे लोगो डिजाइनिंग का वीडियो नहीं पब्लिक किए हैं, तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप अपने लिए या फिर किसी क्लाइंट के लिए Logo design कैसे कर सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में बेल घंटी को दबाना नहीं भूलना है, क्योंकि उसी से आपको हमारे सारे वीडियो का न्यू नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, ये जो हमारे पास Photoshop का वर्जन है cs6 है। आपके पास जो भी Photoshop का वर्जन हो उसमें सेम स्टेप फॉलो करके ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कंट्रोल एन करेंगे और यहाँ से 1000 पिक्सल बाई 1000 पिक्सल और रेजुलेशन 96 हम रखते हैं। उसके बाद ओके करेंगे तो ये पेज आपके सामने बनके रेडी हो जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या करना है, इलिप्स टूल जो होता है उसको सिलेक्ट करना है और शिफ्ट की को दबा के आपको इस तरह से इलिप्स ड्रॉ करना है। और यहाँ से आप चाहें जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहें अपने अनुसार कर सकते हैं और इसको हम सेंटर में यहाँ से अलाइन कर लेते हैं। उसके बाद फिर कंट्रोल टी करेंगे और यहाँ से अपने पेज के अनुसार इसको बड़ा करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर आपको कंट्रोल जे करना है यानी डुप्लीकेट, उसके बाद कंट्रोल टी करना है और यहाँ से इस तरह शिफ्ट और अल्ट की को दबा के रखेंगे और इसको छोटा कर लेंगे। उसके बाद ये जो ऊपर वाला लेयर है डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आप क्या करेंगे, ये देखिए विबल एंड इम्बोस, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे कि विबल एंड इम्बोस, बस क्लिक करके आपको छोड़ देना है और ओके कर लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से design बनेगा। अब आप ये जो लेयर है फिर आप डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से ग्रेडियंट ओवरले पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप क्या करेंगे, ये जो ग्रेडियंट पट्टी दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से फर्स्ट कलर में आपको ये जो फोरग्राउंड में कलर आपका रहेगा वही कलर सेलेक्ट करना है। आप जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं। और सेकंड कलर होगा, हम यहाँ से इसी का कलर मिलता जुलता हम रखेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद यहाँ से जो स्टाइल होगा आप यहाँ से रेडियल कर लेंगे और यहाँ से हम रिवर्स कर लेते हैं। तो ये इफेक्ट कुछ इस तरह से दिखेगा। आप चाहें तो यहाँ से मैनेज इसको कर सकते हैं। तो ये तो मेरा बन गया। अब आपको गाइड लगा लेना है। ये आप रूलर देख सकते हैं, ये अगर आप में ना शो करे तो कंट्रोल आर दबाएंगे, कंट्रोल आर प्रेस करेंगे तो ये रूलर आ जाएगा। उसके बाद इसको पकड़ के इस तरह से सेंटर में रूलर लगा लेंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। तो ये हो गया। अब बात करते हैं कि जो design आप देखे हैं उसको कैसे बनाएंगे। तो यहाँ से इलिप्स टूल लेना है और यहाँ से इस तरह से सर्कल ड्रॉ करना है शिफ्ट के साथ। शिफ्ट दबा के करेंगे तो ये एक्चुअल सर्कल बनेगा, नहीं तो आपसे नहीं बन पाएगा। तो ये हो गया।
उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से इसका कलर है तो हम यहाँ से नन करते हैं और यहाँ से स्ट्रोक में हम वाइट कलर सिलेक्ट करते हैं। हमें ये बेस चाहिए, बेस के लिए हम बना रहे हैं। उसके बाद कंट्रोल टी करके थोड़ा सा हम बड़ा कर लेंगे अपने अनुसार और यहाँ से ये देखिए कुछ इस तरह से। अब इसी को हमें डुप्लीकेट बनाना है तो आप चाहें तो अल्ट की को दबा के ड्रैग कर सकते हैं। ये देखिए कुछ ऐसे। उसके बाद ये दोनों लेयर को सिलेक्ट करना है शिफ्ट के साथ और राइट क्लिक करिए और यहाँ से रस्टराइज लेयर, फिर आप कंट्रोल ई कर लेंगे यानी मर्ज टूल। उसके बाद डब्लू प्रेस करना है और यहाँ से मैजिक वन टूल सिलेक्ट करना है और इसका आप देख सकते हैं सेटिंग वेटिंग सेम रखना है। उसके बाद ये जो सेंटर में ये बन रहा है इस पर आपको सिलेक्ट करना है तो यही एरिया सिलेक्ट होगा। अब आप एक न्यू लेयर बना लीजिए, यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ से न्यू लेयर बना सकते हैं। उसके बाद इसमें आप जो भी कलर फिल करना चाहें कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल तो हम वाइट कलर फिल कर दिए और ये जो नीचे वाला इलिप्स हमने ड्रॉ किए हैं तो ये बेस के लिए हम बनाए थे। अगर आप चाहें तो हाइड कर दें या फिर डिलीट भी आप कर सकते हैं, इसे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब ये जो है ये गाइड, तो हमें गाइड भी नहीं चाहिए तो कंट्रोल एच करके इसको हाइड कर सकते हैं। उसके बाद ये जो लेयर है आप देख सकते हैं इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से ग्रेडियंट ओवरले पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ये ग्रेडियंट पट्टी दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और ये हमने तिरंगे का कलर लिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट कलर ग्रीन है और यहाँ से सेकंड कलर ऑरेंज है जैसा कि आप देख सकते हैं, और जो सेंटर कलर है वो वाइट है। यहाँ से आप देख सकते हैं, आप अपने अनुसार पॉइंट लगा सकते हैं और बना सकते हैं ग्रेडियंट। ये सभी पे हमने वीडियो बना दिए हैं, सभी का लिंक ऊपर आई के बटन पे दिया हुआ है। और भी हमारे लोगों का वीडियो देखना चाहते हैं तो सभी वीडियो का लिंक ऊपर आई के बटन पे दिया हुआ है या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से देखिए ये तो ठीक है, और यहाँ ये जो एंगल है हम जीरो डिग्री कर लेते हैं तो ये देखिए कुछ इस तरह से आपका दिखाएगा। उसके बाद हम कंट्रोल टी करेंगे करेंगे और थोड़ा सा इसको इस तरह से दोनों तरफ से मैनेज कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अब हमें क्या करना है, कंट्रोल जे कंट्रोल टी और यहाँ से ये जो सेंटर पॉइंट है इसको यहाँ रखना है और इस तरह से आप मैनेज करेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर ये जो सेंटर लेयर है इसको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जे कंट्रोल टी और यहाँ से ये जो सेंटर पॉइंट है इसको पकड़ के नीचे रखना है और यहाँ से इस तरह से अरेंज करना है जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर हमें ये भी लेयर चाहिए तो इधर भी हम बनाने के लिए सेंटर लेयर को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जे कंट्रोल टी और सेंटर पॉइंट को पकड़ के यहाँ और उसके बाद इस तरह से हम कर लेंगे।
फिर हमें एक और लेयर चाहिए, कंट्रोल जे कंट्रोल टी, और उसके बाद यहाँ से ये कुछ इस तरह से, तो ये हमारा बन के फाइनल design होता है। अब देखिए कुछ इस तरह से ज़्यादा हाईलाइट है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हम सभी लेयर को सिलेक्ट करेंगे। आप चाहें तो मर्ज कर सकते हैं और यहाँ से आप अपने अनुसार ऑपेसिटी आप कम कर लीजिए। तो ये इफेक्ट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ से हम क्या करेंगे, ये कंट्रोल टी करेंगे सभी लेयर को सिलेक्ट करके और कंट्रोल टी करके, और ये जो सर्कल है उसी के अनुसार हम अलाइन करेंगे, बड़ा छोटा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ जो भी नेम लिखना चाहें आप टाइप टूल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप लोगो लिखना चाहें, जो भी आप अपना चैनल का नाम दे सकते हैं या फिर क्लाइंट जो आपका बताएं वो आप दे सकते हैं। तो लोगो नेम, यहाँ से नेम हम दे देते हैं। उसके बाद यहाँ से अरेंज आप अपने अनुसार कर सकते हैं। तो हम यहाँ से ये देखिए इस तरह से, तो ठीक है। इसमें आप अपने अनुसार जैसे कि design विजाइन करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये लेयर पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, आउटर ग्लो को लगाते हैं। तो ये आउटर ग्लो सेलेक्ट किए और यहाँ से इस नॉर्मल कर लेंगे और यहाँ से जो भी कलर आप अपने अनुसार रखना चाहें रख सकते हैं। तो ये कलर हमने सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ से जो साइज होगा हम बढ़ा लिए और इसका ऑपेसिटी कम कर लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से। और इसको आप कहीं भी यूज कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ जो बैकग्राउंड है इसको हाइड कर दीजिए तो ये पीएनजी जैसा इमेज दिखेगा। अब आपको पीएनजी फॉर्मेट में इसको सेव करना है। एक तो आप पीएसडी फॉर्मेट में सेव करेंगे और दूसरा जो यूज करेंगे वो आप पीएनजी फॉर्मेट में यूज करेंगे। तो यहाँ से फाइल मेनू में जाएंगे और यहाँ से सेव फॉर वेब पे क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए क्या करना है, यहाँ जीआईएफ है नॉर्मल डिफ़ॉल्ट में, तो आपको पीएनजी 24 सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से सेव करना है और आप जहाँ भी सेव करना चाहें कर सकते हैं अपने अनुसार। तो हम यहाँ से लोगो एक फॉर्मेट बनाए हैं, इसमें हम सेव करना चाहें और जो भी नेम देना चाहें वो आप दे सकते हैं। जैसे your name हम दे दिए, उसके बाद इंटर, तो ये लोगो सेव हो गया। अब हम इसको एक पीएसडी फाइल में सेव करेंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, लोगो नेम हम दे देते हैं, ये हो गया। और यहाँ देखिए फॉर्मेट पीएसडी है, उसके बाद यहाँ से हम सेव कर लेंगे। अब इसको हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आपका लोगो बनेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। और आपके भी मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं उस कमेंट को रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।